हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, राजस्थान सेवा अधीनस्थ बोर्ड पटवार एग्ज़ाम दे चुके छात्रों के लिए सबसे बड़ा जो सवाल था कि पटवारी एग्ज़ाम का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। उसके अलावा दिमाग में जो सबसे बड़ा डाउट था कि क्या पटवारी की कट ऑफ ज़्यादा रहेगी या कम रहेगी, क्योंकि इस बार आपने देखा होगा चार पारियाँ हुई थी यहाँ पर, जितनी भी पारियों में एग्ज़ाम हुआ था किसी पारी में पेपर सिंपल था तो किसी में टफ था। नॉर्मलाइजेशन को लेकर के शुरू से ही अधीनस्थ बोर्ड के चेयरमैन जो हरिमोहन शर्मा जी थे, उन्होंने साफ साफ कहा था कि नॉर्मलाइजेशन का जो काम है वो वैसे तो राजस्थान सेवा अधीनस्थ बोर्ड उसके अलावा आरपीएससी के द्वारा किया नहीं जाता है, लेकिन फिर भी एग्ज़ाम रिजल्ट जब जारी किया जाएगा तो उसके बाद हम नॉर्मलाइजेशन को लेकर देखेंगे कि कौन सी पारी की कट ऑफ ज़्यादा गई है, किसकी कम गई है, तो वो आंकड़े जुटा करके ही नॉर्मलाइजेशन इसका किया जाएगा। तो दोस्तों अब आपके दिमाग में जो सबसे बड़ा डाउट है कि पटवारी की कट ऑफ को लेकर के, तो दोस्तों अब देख सकते हैं आप यहाँ पर कट ऑफ। तो दोस्तों यहाँ पर ये कट ऑफ है, देख सकते हैं आप यहाँ पर जनरल की कट ऑफ है दोस्तों यहाँ पर एक सौ छियानवे पॉइंट एक सौ अट्ठारह, ठीक है। एससी की कट ऑफ भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो अब आपके दिमाग में सबसे बड़ा जो डाउट है, आप मुझे देखो गालियाँ भी दोगे, लेकिन दोस्तों अब आपको पता है कि अगर मैं ऐसा थंबनेल नहीं बनाता तो आप मेरा वीडियो देखते ही क्यों है। लेकिन दोस्तों अब यहाँ पर कट ऑफ को लेकर के हम बात करेंगे। ये हमारी पुरानी वाली जो भर्ती थी, पिछली पटवारी भर्ती, उसकी कट ऑफ है। अब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि इस बार कट ऑफ में क्या बदलाव हो सकता है, क्योंकि दोस्तों पिछली बार जो आपने पटवार एग्ज़ाम का जो लेवल देखा था, ऐसा लेवल देखा था कि लड़कों के एग्ज़ाम देने जब गए थे तो उनके होश उड़ गए थे। लेकिन दोस्तों इस बार आपने देखा होगा एग्ज़ाम का पैटर्न था पहले की तुलना में कम था। इस बार मैथ भी बहुत कम पार्ट मैथ का कर दिया था, क्योंकि जो आर्ट्स वाले स्टूडेंट रहते हैं इनको जो मैथमेटिक्स रहती है उसमें थोड़ी प्रॉब्लम रहती है, तो इस बार वो भी पैटर्न चेंज कर दिया था और इस बार पेपर का लेवल भी सिंपल रहा था। तो दोस्तों आप ये ना सोचें कि पेपर का लेवल सिंपल रहा है तो कट ऑफ आपकी ज़्यादा चली जाएगी। कट ऑफ को लेकर के आप बिल्कुल भी इस तरह से ना रहे कि कट ऑफ ज़्यादा चली जाएगी, मेरा सिलेक्शन होगा नहीं होगा। आप बस अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तैयार रखिए, मैं जितनी यहाँ पर कट ऑफ बता रहा हूँ, ठीक है। और उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर क्योंकि इस बार दोस्तों देखो कट ऑफ ज़्यादा जानने की इसलिए सोच रहे स्टूडेंट कि एक तो ज़्यादा फॉर्म अप्लाई हुए हैं, उसके अलावा पेपर का लेवल सिंपल हुआ, लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं होता है। कट ऑफ को लेकर के बिल्कुल भी आप घबराएं नहीं। अब हम यहाँ पर कट ऑफ बता रहे हैं दोस्तों, अगर आपके इतने नंबर आ रहे हैं तो दोस्तों आप हंड्रेड परसेंट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की तैयारी कर लो। देखो जनरल की पिछली बार आपको ये डेट ऑफ बर्थ से तो कोई मतलब नहीं, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ अलग से रहती है तो यहाँ पर रहती है। अब देखो जनरल कैटेगरी में पिछली बार कट ऑफ गई थी एक सौ छियानवे पॉइंट ये, तो दोस्तों इस बार मान के चलो आप जनरल कैटेगरी में मैक्सिमम जो कट ऑफ जाएगी दो सौ से पार, दो सौ से लेकर के दो सौ पाँच तक हो सकती है।
दो से तीन नंबर ऊपर नीचे हो सकते हैं, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं रहने वाली आपकी, हंड्रेड परसेंट सही कह रहे हैं। फीमेल की कट ऑफ पिछली बार एक सौ सत्तर गई थी, इस बार मान के चलो आपकी एक सौ अस्सी प्लस हो सकती है, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं, एक सौ पिचहत्तर से एक सौ अस्सी हो सकती है। और उसके अलावा विडो की कट ऑफ ये तो देख सकते हैं, विडो और डाइवर्स वाले चार पाँच नंबर ऊपर लेकर के चलो। बाकी करते हैं अपन एससी की कट ऑफ की बात। तो दोस्तों यहाँ पर एससी की कट ऑफ एक सौ अड़सठ गई थी, तो इस बार मान के चलिए आप एससी बॉय की कट ऑफ एक सौ पिचहत्तर प्लस तो हंड्रेड परसेंट जाएगी सही। फीमेल की एक सौ बत्तीस गई थी, तो फीमेल की मान के चलो एक सौ पचास प्लस यहाँ पर जाएगी। एसटी की बात कर लेते तो एसटी वाले स्टूडेंट की एक सौ साठ गई थी, लेकिन एसटी में दिन ब दिन कमीशन बढ़ रहा है, तो आप मान के चलो अगर एक सौ अस्सी प्लस आपके यहाँ पर आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर ये भी फीमेल की भी देख लो आप, फीमेल में भी एक सौ सैंतीस गई तो इस बार एक डेढ़ सौ प्लस ही मान के चलो आप, ठीक है। ओबीसी की कट ऑफ की बात कर लेते तो ओबीसी के एक सौ तिरानवे गई थी, तो ओबीसी की भी मान के चलिए कि लगभग ओबीसी की भी 200 प्लस जाने ही वाली हंड्रेड परसेंट। फीमेल की बात करें तो लगभग 180 प्लस मान के चलिए। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं अब ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ की बात करें तो दोस्तों ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ भी एक सौ पंचानवे अब आ ही जाएगी, क्योंकि ईडब्ल्यूएस के आवेदन अब बहुत ज़्यादा आने लग गए हैं। और उसके अलावा एमबीसी की कट ऑफ की बात करें तो एमबीसी वाले स्टूडेंट भी मान के चलिए एक सौ नब्बे प्लस अगर आपका आ रहे हैं तो आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रेडी कर लीजिए। और उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर कट ऑफ यही। अब दोस्तों यहाँ पर भी सबसे बड़ा जो सवाल है कि तीन गुना स्टूडेंट पास करेंगे, तो आप जो तीन गुना में जितनी कट ऑफ जाएगी ना तीन गुना के लिए, उससे भी आप मान के चलिए कि लगभग चार से पाँच नंबर आपके ऊपर होंगे ना, पाँच चार से पाँच नंबर। अब मैंने जैसे जनरल के बताए दो सौ पाँच के, तो आप मान के चलो दो सौ दस से दो सौ दस प्लस तक जा सकती है एक गुना के लिए, क्योंकि तीन गुना में ज़्यादा पास करे जाएंगे तो फिर एक गुना के लिए यहाँ पर कट ऑफ ज़्यादा रह सकती है। तो दोस्तों यही था दोस्तों, आप मेरा गलत मत समझे, क्योंकि दोस्तों अब मैं थंबनेल बनाने का मेरा यही मकसद रहता है, अगर मैं ऐसा थंबनेल नहीं बनाऊंगा तो दोस्तों आप बिल्कुल भी वीडियो नहीं देखेंगे। इसलिए वीडियो इसलिए बनाया जाता है थंबनेल दोस्तों, ताकि आप उस चीज़ को देख करके थंबनेल देखते ही आप अंदर की तरफ जाओगे, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं दोस्तों। अभी रिजल्ट आपका जल्दी आने वाला है, अभी नवंबर चल रहा है तो दिसंबर लास्ट तक आपका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आ जाएगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए दोस्तों मेरा एक बार शानदार वीडियो जो कि अधीनस्थ बोर्ड के जो चेयरमैन है उनके द्वारा अधीन साफ साफ बताया गया था कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या क्या है, उसका खुद उनके द्वारा जो वीडियो बनाया गया था, हमारे द्वारा ही बनाया गया था पिछली भर्ती में। तो दोस्तों आप उस वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है मरुधरा RS academy के नाम से, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। धन्यवाद।